नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज 24 टीवी न्यूज और मैं हूँ आपके साथ भावना। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर।
मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार पहले से ही आर्थिक संकट से गुजर रही है। प्रदेश का खजाना खाली हो चुका है। सरकार पर कर्ज का बोझ लगातार बढ़ता जा रहा है। बावजूद इसके चुनावी साल में शिवराज सरकार जनता को लुभाने के लिए नई नई घोषणाएँ कर रही है। कर्ज लेने का सिलसिला भी नहीं थम रहा है। शिवराज सरकार ने एक बार फिर 12 साल के टेन्योर पर 500 करोड़ का कर्ज लिया है, जिसके लिए आज ऑक्शन होगा और कल लोन का पैसा खाते में रिफ्लेक्ट होगा। प्रदेश सरकार को यह कर्ज 22 सितंबर 2035 तक चुकाना होगा। इसके साथ ही मध्यप्रदेश सरकार पर करीब 4 लाख करोड़ रुपए का कर्ज हो चुका है। इसके बावजूद भी सरकार जनता को लुभाने के लिए नई नई घोषणाएँ कर रही है। सरकार छह महीने में 12 बार कर्ज ले चुकी है। जनवरी, फरवरी, मार्च, मई, जून और सितंबर में सरकार ने आरबीआई से लोन लिया है। हालांकि 2023-24 का वित्तीय वर्ष शुरू होने के बाद सरकार ने यह तीसरी बार कर्ज लिया है। मध्यप्रदेश सरकार की जो वर्तमान वित्तीय हालत है उसके अनुसार प्रदेश के हर व्यक्ति पर चालीस हजार रुपए से ज्यादा का कर्ज है और यह छोटा अमाउंट नहीं है। मध्यप्रदेश सरकार पर ही 4,00,000 करोड़ के आसपास कर्ज का बोझ जो है वह पड़ चुका है, क्योंकि जब वित्तीय वर्ष शुरू हुआ उसके ठीक पहले तक एमपी सरकार पर सवा तीन लाख करोड़ रुपए का कर्ज था और इस नए वित्तीय वर्ष के शुरू होने के बाद सरकार आज तीसरी बार कर्ज लेने जा रही है और इस कर्ज का अमाउंट है 500 करोड़ रुपए के ठीक पहले 12 सितंबर को 1000 करोड़ रुपए का मध्य प्रदेश की सरकार ने कर्ज लिया था। लगातार कर्ज पर कर्ज लिया जा रहा है और सरकार नई घोषणाएँ करने से भी चूक नहीं रही है। खजाना खाली है, प्रदेश आर्थिक संकट से जूझ रहा है। इसका इसकी सबसे बड़ी जो बानगी है वह कर्ज लेने की जो अमाउंट है और जो टेन्योर है। इसके साथ ही कितनी कम अवधि में लगातार सरकार ने कर्ज लिया है। 2022 से 2023 के अब तक की स्थिति में बात करें तो सरकार ने बैक टू बैक कर लिए हैं। 12 सितंबर के बाद आज फिर से सरकार ने 500 करोड़ रुपए का कर्ज ले लिया है। इतनी खराब वित्तीय हालत के बावजूद सरकार लगातार चुनावी साल में लोगों को लुभाने के लिए नई घोषणाएँ कर रही है। अगर उन घोषणाओं पर नजर दौड़ाएँ तो देखिए लाडली बहन योजना, इसके बाद 450 रुपए में सिलेंडर देने की योजना, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना, इसके अलावा तमाम और अलग अलग योजनाएँ हैं।